नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां ये बीज बड़े से बड़े रोगों को मिटा देता है तब ही इसका उप्योग चार हजार वर्षों से होता आ रहा है आये जा होने वाले फायदों के बारे में हम सभी जानते हैं परहंतु इसके साथ साथ निम के बीज से भी बहुत से लाव होते हैं क्या आप निम के बीज के होने वाले फायदों के बारे में जाना चाहते हैं तो सुनिए हमारे इस वाइस वर को निम के बीज किस प्रकार से बिमारियों आंखों से संबंधित बिमारियों तथा आत की बिमारियों इत्यादी के उपचार में इनका उपयोग किया जाता है। यह लावकारी तेल, साबुन, क्रीम, लोशन, फेश वाश इत्यादी में मिलता है। बर्बल शेंपू में निम का तेल होता है, निम तेल युक्त शेंपू का बालों पर शांदार प्रभाव पड़ता है। निम युक्त शेंपू से बाल धोने पर नवे केवल सुन्दर दिखते हैं, बलकि यह बालों के जढ़ने और समय से पहले बालों के सफेद होने जैसी समस्याओं को दूर रखता है। स्वस्त और चमकीले बालों के लिए आप निम के तेल का उपयोग कर सकते हैं। का उपयोग बहुत प्रभावी तरीके से किया जा सकता है। कि महिलाओं तथा पूर्शों दोनों में जन्मनी अंतरण के लिए निम प्रभावी रूप से उपयोगी है। महिलाओं में गरभावस्ता को रोकने के लिए निम के तेल का उपयोग लुब्रिकेंट के रूप में किया जा सकता है। यदि आप परिवार प्रारंप करने की योजना बना रहे हैं तो निश्चित ही आपको निम का उपयोग नहीं करना चाहिए। करवती माओं को भी इससे दूर रहना चाहिए। पिसूओं को दूर करने में सहायक। निम का तेल आपके पालतु जानवर के लिए भी उपयोगी होता है। यदि आपका कुटा या बिल्ली पिसूओं से संक्रमित है तो उनके बालों पर निम का तेल लगाएं इससे आपके पालतु जानवर के बाल सिस्थ और चमकीले हो जाएंगे। इस उपचार का लाव यह होता है कि इससे जानवर को कोई नुकसान नहीं होता अता आपको अपने पालतु जानवर के स्वास्थिक या सुरक्षा के बारे में चिंता करने की भी आवशकता नहीं होगी। नीम के बीजों से तेल निकालने बाद जो और अवशेश बजता है उसमें नीम कीच्टिकि किया बनाई जाती है... मित्टी को पोशक बनाने के लिए इस जैविक पदार्थ के रूप में मिलाया जाता है इसे। यह मित्टी में नाइटरोजन को कम होने से रोकता है क्योंकि यह नाइटरी करण को रोकता है। कीडों को दूर रखने में सहायक, नीम के बीज का तेल एक उतक्रिष्ट कीट निरोधक है, माली बागीचे में पाए जाने वाले विभिन्य प्रकार के कीडों जैसे इल्ली, घून, तिड्डी, जिंगूर, इत्यादी को पेन पौधों से दूर रखने के लिए इसका उपियो के लिए नीम के बीज के तेल का उपियोग करते हैं, नीम के पीसे हुए बीजों को रात भर पानी में भिंगो कर रखा जाता है, तथा इस पानी का फसलों पर छिड़काओ किया जाता है, यह छिड़काओ अंडों को निश्क्रिय करता है, कीटों को दूर रखता है, तथा उन्हें मारने में सहायक होता है एक बार छिटकाव होने फर भूख के कारण केरें कुछी दिनों में मर जाते हैं निम के बीज से बने किट नाशक उतक्रिष्ट होते हैं क्योंकि ये रसायन मुक्त होते हैं अन्य बीमारियों के उपचार में भी ये सहायक होता है निम के और प्रोश्टेट से संबंधित बीमारियों के उप्चार में बहुत प्रभावी है यह उप्चार दशकों से चला आ रहा है परन्तु आज भी लोकप्रिय है क्योंकि इसका फाइदा होता है जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड म आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धनिवाद नमस्कार दोस्तों